सब्स्क्राइब किजिए टेकनिकल फाइब्च चानेल को और बेल आइकन को बजा दिजिए ऐसे इंटरेस्टिंग टेकनिकल विडियो देखने के लिए हलो दोस्तों मैं ऑगर आप देखरों मेरा चैनेल टेकनिकल फाइब तो समझीज़ब मैं बात करेंगे तो बहुत ही इंटरिस्टिंग है आप इतने दिनों से बहुत ही पडिशन थे कि आप Infinix के Hot 8 में क्यासे बैटरी परसेंटेज को एनाबेल कर सकते हो तो मैं आज आपको दिखाऊंगी के Infinix के Hot 8 में आप क्या से बैटरी परसेंटेज को इनाबेल कर सेकते हो यह आप सारे Infinix के मोबाइल में ही कर सेकते हो मैं आभी यूज कर रहा हूँ Infinix का Hot 8 तो सबसे पहले आपको क्या करना परेगा आप अभी ताक मेरा चैनल में सबस्काइब नहीं किया तो जड़ो सबस्काइब कर ले ना क्योंकि ऐसे इन्फोर्मेशनल वीडियो में हर रोज लेकिया थो तो सबसे पहले आपको जाना परेगा सेटिंग्स में तो मैं सबसे पहले आपको दिखा देती हूँ में जो फोन इस्तेमाल कर रहा हूँ ओह है Infinix का OK XOS भार्सन चल रहा है आप देख सेकते हो XOS भार्सन Infinix आप देख सेकते हो Infinix का Hot 8 में यूज कर रहा हूँ डिवाइस नेम आप देख सकते हो Infinix का Hot 8 OK तो आपको सेटिंग्स में आने के बाद आपको सिंपली जाना परेगा Simply first में आप देख सेकते हो fifth number में जो option है fifth number पे है आपको battery lab इसमें क्लिक करना परेगा क्लिक करने के बाद आप देख सेकते हो बहुत सरी option है AI Smart Power Saving इसमें आपका Power Save होगा उसके बाद App Power Consume Management बहुत सरी option है Professional Setting उसके नीचे है battery use और उसके नीचे है battery percentage तो यह जो battery percentage है इसको आपको मैं दिखाऊंगी कि यह Disable हो होके है तो इसको आपको simply enable कर देना होगा Okay enable करने के बाद मैं आपको दिखा दीती हूँ कि मेरे जो mobile में है और वीडियो को अच्छे लगा तो लाइक करना स्यार करना चैनल को जुरू सब्सक्राइब करना